नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel M study bank में। तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। साथियों, यदि आप GK पढ़ना पसंद करते हैं या फिर किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में 20 इंटरेस्टिंग GK Ke Sawal पूछे गए हैं और साथ में जवाब भी बताए गए हैं। अगर आप किसी भी सवाल का जवाब पहले से जानते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक है, भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है 10 जनवरी को, ऑप्शन बी है 12 जनवरी को, ऑप्शन सी है 10 फरवरी को, या फिर ऑप्शन डी 20 फरवरी को। साथियों, आपको हर सवाल का जवाब देने के लिए 10 सेकंड मिलेंगे। अगर आपको ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं। तो चलिए, आपका समय शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन बी 12 जनवरी को। दूसरा सवाल है, भारत सरकार ने कोविशील्ड कोरोना वैक्सीन डोज के लिए किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए? क्या आप जानते हैं? ऑप्शन ए है Serum Institute of India, option B है गैमालेया इंस्टीट्यूट, ऑप्शन सी है सिप्ला कंपनी, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है option A Serum Institute of India. सवाल नंबर तीन है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? ऑप्शन ए है एशिया, ऑप्शन बी है अफ्रीका, ऑप्शन सी है अंटार्कटिका, या फिर ऑप्शन डी उत्तरी अमेरिका। सही जवाब है ऑप्शन ए एशिया। सवाल नंबर चार है, रेल पथ के मीटर गेज की चौड़ाई कितनी होती है? ऑप्शन ए है दो मीटर, ऑप्शन बी है चार मीटर, ऑप्शन सी है तीन मीटर, ऑप्शन डी है एक मीटर। सही जवाब है ऑप्शन डी एक मीटर। सवाल नंबर पाँच है, किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? ऑप्शन ए है जिराफ को, ऑप्शन बी है भालू को, ऑप्शन सी है ऊंट को, या फिर ऑप्शन डी कंगारू को।
सही जवाब है ऑप्शन सी ऊंट को। साथियों, रोजाना इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। अगला सवाल है, ट्रैफिक सिग्नल की शुरुआत सबसे पहले किसने की थी? ऑप्शन ए है बस स्टैंड, ऑप्शन बी है ऑटो स्टैंड, ऑप्शन सी है रेलवे या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन सी रेलवे। सवाल नंबर सात है, बाणभट्ट किस साम्राज्य के राज दरबारी कवि थे? क्या आप जानते हैं? ऑप्शन ए है हर्षवर्धन, ऑप्शन बी है गोवर्धन, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त या फिर ऑप्शन डी अन्य। सही जवाब है ऑप्शन ए हर्षवर्धन। सवाल नंबर आठ है, वायुमंडलीय दाब मापने का पैमाना क्या है? ऑप्शन ए है वोल्ट मीटर, ऑप्शन बी है मिलीमीटर, ऑप्शन सी है बैरोमीटर, ऑप्शन डी है डेकामीटर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी बैरोमीटर। सवाल नंबर नौ है, रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के अलावा किस देश का राष्ट्रीय गान लिखा? ऑप्शन ए है बांग्लादेश का, ऑप्शन बी है जापान का, ऑप्शन सी है अमेरिका का या फिर ऑप्शन डी स्विट्जरलैंड का। सही जवाब है ऑप्शन ए बांग्लादेश का। सवाल नंबर दस है, दिल्ली के सुल्तान रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? ऑप्शन ए है इब्राहिम लोदी की, ऑप्शन बी है औरंगजेब की, ऑप्शन सी है हुमायूं की या फिर ऑप्शन डी शम्सउद्दीन इल्तुतमिश की।
सही जवाब है ऑप्शन डी शम्सउद्दीन इल्तुतमिश की। साथियों, रोजाना इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। सवाल नंबर 11 है, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? ऑप्शन ए है गंगा नदी को, ऑप्शन बी है कोसी नदी को, ऑप्शन सी है गोदावरी नदी को या फिर ऑप्शन डी यमुना नदी को। सही जवाब है ऑप्शन बी कोसी नदी को। सवाल नंबर 12 है, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? ऑप्शन ए है 1755 में, ऑप्शन बी है सत्रह सौ सत्तावन में, ऑप्शन सी है 1780 में या फिर ऑप्शन डी 1785 में। सही जवाब है ऑप्शन बी सत्रह सौ सत्तावन में। सवाल नंबर 13 है, बुर्ज खलीफा का मालिक कौन है? ऑप्शन ए है मोहम्मद अल्लाबर, ऑप्शन बी है शेख खलीफा बिन जायद, ऑप्शन सी है मोहम्मद यूसुफ या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन ए मोहम्मद अल्लाबर। सवाल नंबर 14 है, जैतून किस देश में बड़े पैमाने पर उगाया जाता है? क्या आप बता सकते हैं? ऑप्शन ए है अमेरिका में, ऑप्शन बी है कुवैत में, ऑप्शन सी है सऊदी अरब में या फिर ऑप्शन डी फ्रांस में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी फ्रांस में। सवाल नंबर 15 है, कंचनजंगा पर्वत शिखर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है गुजरात में, ऑप्शन बी है केरल में, ऑप्शन सी है सिक्किम में या फिर ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश में।
सही जवाब है ऑप्शन सी सिक्किम में। सवाल नंबर 16 है, प्रथम भारतीय फिल्म राजा हरिश्चंद्र के निर्माता कौन थे? ऑप्शन ए है दादा साहेब फाल्के, ऑप्शन बी है पृथ्वीराज कपूर, ऑप्शन सी है अर्देशिर ईरानी या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन ए दादा साहेब फाल्के। सवाल नंबर 17 है, भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई है? ऑप्शन ए है चंद्रगुप्त को, ऑप्शन बी है समुद्रगुप्त को, ऑप्शन सी है अशोक को या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन बी समुद्रगुप्त को। सवाल नंबर 18 है, चीनी यात्री फाहियान किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? ऑप्शन ए है चंद्रगुप्त, ऑप्शन बी है समुद्रगुप्त, ऑप्शन सी है मौर्यगुप्त या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन ए चंद्रगुप्त। सवाल नंबर 19 है, ऐ मेरे वतन के लोगों देशभक्ति गीत किसने लिखा है? ऑप्शन ए है अल्लामा इकबाल ने, ऑप्शन बी है बंकिम चंद्र चटर्जी ने, ऑप्शन सी है प्रदीप ने, ऑप्शन डी है अन्य। सही जवाब है ऑप्शन सी प्रदीप ने। सवाल नंबर 20 है, राजा रानी मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है उड़ीसा में, ऑप्शन बी है पंजाब में, ऑप्शन सी है हरियाणा में या फिर ऑप्शन डी चंडीगढ़ में।
सही जवाब है ऑप्शन ए उड़ीसा में। सवाल है, विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? ऑप्शन ए है अमेरिका, ऑप्शन बी है चीन, ऑप्शन सी है रूस या फिर ऑप्शन डी भारत। साथियों, ये सवाल आपके लिए है, इसका जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देकर जाना है। साथियों, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लें रोजाना इसी तरह का वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद।